चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया डीवै चंद्रचूर की जगा लेंगे संजीफ खन्ना सुप्रीम कोट के जस्टिस संजीफ खन्ना अगले चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनने जा रहे हैं जस्टिस संजीव खन्ना सुप्रीम कोट के 51 वे चीफ जस्टिस होंगे आपको बता दे कि CGI चंदरचूर ने सरकार से उनके नाम की सिफारिश की है परंपरा के मताबिक मौजूदा CGI अपने उतरहधिकारी के नाम की सिफारिश तब ही करते हैं जब उन्हें कानून मंत्राले से ऐसा करने का आगरे किया जाता है CGI चंदरचूर के बाद व्रिष्टता की सूची में जस्टिस संजीव खन्ना का नाम शामिल है हलाकि उनका कारिकाल सिर्फ 6 महीने का होगा CGI चंदरचूर 10 नवंबर 2024 को सेवा निर्वरित हो जाएंगे जिसके बाद जुस्टिस खन्ना 51 वे CGI का पदभार संभालेंगे बतादे कि 64 साल के जुस्टिस खन्ना 13 मही 2025 को रिटायर हो जाएंगे जस्टिस संजीफ खन्ना सुप्रीम कोट में वरिश्टा करम से सबसे उपर है जस्टिस संजीफ खन्ना का जन्म 14 मही 1960 को हुआ था उन्होंने दिल्ली उनिवस्टि के कैंपस लौ सेंटर से कानून की पढ़ाई की सुप्रीम कोट जज बनाये जाने से पहले वो दिल्ली हाई कोट में 14 साल तक जज रहे 2019 में उन्हें सुप्रीम कोट में पदोनत किया गया था रिपोर्ट के मुताबिक 32 जजों की अंदेखी करके जस्टिस खन्ना को सिप्रीम कोट जज बनाने पर जम कर विवाद हुआ था 10 जन्वरी 2019 को कॉलेजियम में उनकी जगा जस्टिस महेश्वरी और ब्रिश्टा में 33 विस्थान पर जस्टिस खन्ना को प्रमोच करने का फैसला किया इसके बाद सिफारिश पर राश्ट्रपती रामनात कोविद ने दस्ताखत कर दिये थे जस्टिस खन्ना के बाद अगले CGI के तौर पर जस्टिस भूशन रामकृष्ण गवई का नाम चर्चा में है वो मई 2025 में पद संभालेंगे आपको बता दे कि जस्टिस रामकृष्ण गवई देश के अनुसूचित जाती वर्ट से आते हैं खास बात ये है कि मई 2025 में CGI बनने के बाद जस्टिस गवई भी अगले 6 महीने बाद रिटायर हो जाएंगे सुप्रीम कोट के आधारिक वेब साइट के मुताविक 16 मार्च 1985 को कानुनी पेशी की चुरुआत करने वाले जस्टिस गवई 23 नवंबर 2025 को रिटायर हो जाएंगे